नमस्कार आप देख रहें इंडिया नियोज राजस्थान में आपके साथ अलेनुम जाहान शेक बोड़िंग की शुबात करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर से स्टेट हैंगर से दिली के लिए रवाना हो चुके हैं इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे कि जैपूर अशोग गैलोट दिली के लिए रवाना हुए जैपूर से दिली के लिए रवाना हो चुके हैं और जिस तरीके से खबरे सामने आ रही हैं मलिक अर्दून खड़गे के घर पर एक बड़ी बैठक होने जा रही है जिसमें तमाम कॉंगर्स के दिगज नेता जो है शिरकत करन अशोग गैलोट दिली के लिए रवाना हो चुके है इस बड़ी बैठक में शामिल होंगे सायोगी दिनेश वामारसा फोनो लाइन पर जो जुचे है दिनेश सीम अशोग गैलोट रवाना हो चुके है दिली के लिए क्या जानकारी मिल रही है मुख्यमत्री असो गैलोट दिल्ली के लिए रवाना हो चुक है चार्टर प्लेन से और साम साधे साथ बज़े मलिका और जुन खड़के के आवाद पर जाएंगे वहां कल सोनिया गांदी से एटी पुस्ताज करेंगी उस रनिती को लेकर एक एहम बैठक बुलाई गई है साथ ही मलिका और जुन खड़के डीनर भी देंगे और दीनर बे में भी सीम असो गैलोट इस्ता लेंगे सीम असो गैलोट की वाक्ती जेपूर कब होगी अभी इसके बारे में जानकारी नहीं है क्योंकि सोनिया गांदी से एटी आगे किस तरह पूस्ताज करती है राहुल गांदी की तरह या उसी आदार पर मिरभर करेंगे रात को जोद्पूर हाउस में ही सीम असो गैलोट रात्री विश्याम करेंगे तो एक एहम बैठक होने जारी है मलि बैठक को देखे कौन-कौन से तमाम वह दिगज होंगे जो इस बैठक में शुरकत करेंगे तमाम जो सांचद है परदेश परवारी है और महासुचीव है और अन्य जो वरिष्ट कॉंग्रेस नेता है उनको कॉंग्रेस पार्टी ने बैठक में बुलाया है और उस बैठक म किस तरह विरोध होगा इसकी रननीती इसी मलिक अरदूर खरगे के आवाज पर होने वाली बैटक में तयार की जाए कि जिसमें स्टीम अशोग गैलोध की भी एहम बुल्विका होगी इस तरह राहूल गांदी की पूस्ताज के दोरान सक्रिय बुल्विका निवाईती के लिए दिनेश आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो आपको बतारे कि जैपूर से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके मुखर मंत्री गैलोध मालिक अरजुन खड़के के आवास पर एक बड़ी बैठके जिसमें शिर्कत करने वाले हैं